अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के कहकशां बुक का चैप्टर नंबर 16 जिसका नाम है Mutashayer. ठीक है, और ये जो चैप्टर है ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है। ज़रीफ़ाना नज़्म आप लोगों को मैं बार बार बताई हूँ, जिसमें तंज़ हो, कमेंट हो, अगर जिस भी टॉपिक पर अगर आप कविता लिख रहे हैं उसकी अच्छाई और बुराई पर कमेंट किया गया हो, वो वो भी नहीं तो हंसी मजाक के तौर पर, ताकि बात सीरियस ना हो जाए। ठीक है, और ज़रीफ़ाना नज़्म का एक सबसे बड़ा कमाल ये होता है कि इसमें हंसना और रोना साथ में लगा रहता है, यानी कि आप हंसते हंसते रो देंगे। ठीक है, तो उस तरह के नज़्म को ज़रीफ़ाना नज़्म, ज़रीफ़ाना कविता कहते हैं। ठीक है, और Mutashayer जो है ये भी एक ज़रीफ़ाना नज़्म ही है। आ, तो इनके राइटर के बारे में बात कर लें। Mutashayer नाम के इस चैप्टर के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ है zafar kamali. क्या नाम है मुसन्निफ़ का? zafar kamali. और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है आप लोगों के लिए कि zafar kamali के बारे में आप लोगों को कुछ नहीं पढ़ना है। zafar kamali के बारे में आप लोगों के बुक में कुछ भी नहीं है, इनके बारे में कुछ डिटेल्स भी नहीं दिया है कि इनका जन्म कब हुआ, किस जगह पर हुआ, इनका इंतकाल कब हुआ, ठीक है, इनकी कितनी किताबें, ऐसा कुछ भी नहीं दिया है। ठीक है, तो ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खुशी की बात है, ना याद करना पड़ेगा और ना एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, तो it is a great point of happiness for you. ठीक है, तो डायरेक्ट हम लोग इस चैप्टर को, इस नज़्म का मैं खुलासा करूंगी। डायरेक्ट हम लोग चैप्टर को पढ़ेंगे और फिर इसका क्वेश्चन आंसर कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए Mutashayer नाम के इस कविता नज़्म का मैं खुलासा करती हूँ। बुक ले लेती हूँ मैं। ठीक है, मेरे सामने है Mutashayer नाम का ये नज़्म यानी कि कविता। सबसे पहले Mutashayer का मतलब समझिए। देखिए, Mutashayer का मतलब होता है बनावटी शायर, डुप्लीकेट शायर, वैसा इंसान जो रियल में कोई शायर नहीं हो, उसके अंदर शेर व शायरी करने की खूबी नहीं हो, लेकिन फिर भी वो अपने आप को शायर कहता है, उस इंसान को बोला जाता है Mutashayer. ठीक है, और इस कविता में Mutashayer के बारे में ही, उसके पेशा के बारे में, उसका मतलब नेचर के बारे में बताया गया है कि Mutashayer जो है वो कैसा होता है, उसका पेशा कैसा होता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें zafar kamali इस कविता में बताए हैं। चलिए मैं पढ़कर आप लोगों को हर एक एक बंद का मैं खुलासा करती हूँ। चलिए, लिखे हैं zafar kamali शुरू में कि अगर शेर कहता नहीं मैं तो क्या है, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है, इनायत है लोगों की जूद व अता है, या उर्दू का सदका है फ़ज़ल खुदा है, नहीं तेल गरचा चिराग सुखन में, बुलावा है फिर भी हर एक अंजुमन में। इस बंद में जो है ना Mutashayer ख़ुद कह रहा है कि मैं भले ही असली शायर नहीं हूँ, मुझे शायरी नहीं आती है, लेकिन फिर भी मेरा नाम, मेरा शोहरत, मेरा इज़्ज़त सबसे बड़ा है। ठीक है, मुझ पर लोगों की इनायत है और ये जो उर्दू है, मतलब उर्दू के नाम से मुझे मेरी कमाई होती है। मुझे उर्दू पढ़ना लिखना कुछ आता तो नहीं है, लेकिन फिर भी उर्दू के नाम पर मैं कुछ शायरी कर देता हूँ। ठीक है, जिसकी वजह से मेरी कमाई हो जाती है। ठीक है, भले ही नहीं तिल गरचा चिराग सुखन में, भले ही मैं शायर कहने के हकदार नहीं हूँ, लेकिन फिर भी जहाँ भी जलसा होता है, जहाँ भी महफिल सजाई जाती है, वहाँ पर मेरा बुलावा आता है। ठीक है, हर जलसे में मुझे बुलाया जाता है। सुनाने गज़ल शहर दर शहर जाऊँ, करूं बन के बिल्ली म्याऊं म्याऊं, जहाँ जाऊं लोगों को मक्खन लगाऊं, किसी को खिलाऊं किसी को पिलाऊं, रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, उस बल पे जाता हूँ धनबाद और झरिया। बोल रहे हैं कि सुनाने गज़ल, मैं गज़ल जो है वो सुनाने के लिए शहर दर शहर, शहर से दूसरे शहर तक जाता रहता हूँ और भले ही मुझको मतलब शेर व शायरी करने नहीं आती है, लेकिन मैं फिर भी बिल्ली बनकर म्याऊं म्याऊं करता हूँ। मतलब मुझे शायरी करने नहीं आती है, लेकिन किसी बत, किसी भी तरह मैं जो है ना शायरी पढ़ ही देता हूँ शायरी की अंदाज़ में, ठीक है। जहाँ जाऊँ लोगों को मक्खन लगाऊँ, देखो मुझे शायरी तो आती ही नहीं है, ठीक है, लेकिन जहाँ भी जाता हूँ लोगों को मक्खन लगाता हूँ, ठीक है, खिलाता पिलाता हूँ, ताकि जो मेरी कमाई है वो रुके नहीं, लोग मुझे जलसा जुलूस में बुलाते रहें, ठीक है। रवा चापलूसी का बोल रहे हैं कि मेरे अंदर खूबी नहीं है शायरी का, लेकिन मैं चापलूसी बहुत अच्छा कर लेता हूँ और इसी से मेरी दुकानदारी चलती है। लोग मुझे जलसा जुलूस में बुलाते हैं, मैं लोगों के क्या करता हूँ, चापलूसी करता रहता हूँ। असर कुछ निराला है मेरे बटर में, यही मुझको रखता है शायरी के सफ़र में। कभी इस नगर में कभी उस नगर में, कनाडा में पेरिस में, दो दोहे कतर में, कभी जी हजूरी से थकता नहीं, गर्ज के डगर से बहकता नहीं। बोल रहे हैं कि मेरा जो मक्खन लगाने का तरीका है, लोगों को लोगों को मैं जिस तरह मक्खन लगाता हूँ, मेरा मक्खन लगाने का तरीका ही अलग है और यही जो है ना मेरे मक्खन लगाने का जो तरीका निराला है, वही मुझे ना शेर व शायरी के सफ़र में रखता है। मतलब वही जो है मुझे शेर व शायरी से करने से नहीं रोकता है। मैं मेरा जो दुकानदारी है वो हमेशा चलता ही रहता है। कभी इस नगर में जाता हूँ, कभी उस नगर में जाता हूँ, कभी कनाडा जाता हूँ तो कभी पेरिस जाता हूँ तो कभी कतर जाता हूँ, ठीक है। मैं किसी भी इंसान के जी हजूरी से नहीं थकता, उसकी चापलूसी करता ही रहता हूँ, ठीक है। मैं अपने काम में पीछे नहीं हटता, ठीक है। किसी दर पे दिन रात धूनी रुमाई, किसी दर पे दी है शिकम की दुहाई, कहीं दुम हिलाई कहीं दुम दबाई, किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई। सुखनवर सुख सुखनवर नहीं हूँ सुखनवर बना हूँ, जहाँ अदब का सिकंदर बना हूँ। जो तज़मीन लिख दे वह है मेरा, वह है यार मेरा, जो पैरोडिया दे वह गमख्वार मेरा, नवाजे जो नज़मों से मेमार मेरा, जो दीवान दे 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 वह सरदार मेरा। चले बस तो वाही की पूंजी उड़ा लूँ, मैं दीवान अकबर पे कब्जा जमा लूँ, ठीक है। देखिए इसमें बोल रहे हैं कि किसी दर पर दिन, मैं कहीं दूसरी जगह जाता हूँ तो वहाँ पर दिन रात रुक जाता हूँ और वहाँ पर मैं अपनी शिकम, अपनी दुख दर्द की मतलब भाषण स्टार्ट करता हूँ, ताकि जो लोग हैं वो मुझ पर दया कर कर मुझको खाने पीने के लिए दे दें, ठीक है। कहीं मैं दुम हिलाता हूँ लोगों के सामने कि, और कहीं मैं दुम दगा दुम दबा कर भागता हूँ। मतलब ये जो है ना शायर जो Mutashayer है, जो बनावटी शायर है, उसके अंदर शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, ठीक है। कभी किसी के सामने दुम हिलाते हैं तो कभी कहीं से दुम दबाकर भागते हैं, ठीक है। और कहीं जाते हैं तो कहीं दिन रात रुक जाते हैं, वहाँ पर अपने शिकवा का, अपने जो दर्द है उसका मतलब किस्सा सुनाने लगते हैं ताकि लोग उस पर तरस खाकर, ठीक है, उसको क्या कर दे, खाने पीने के लिए कुछ पैसे दे दे, ठीक है। तो मतलब ये जो है Mutashayer, इनके अंदर शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, ठीक है। ये भले ही शायर कहलाने के लायक नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी किसी ना किसी तरह चापलूसी कर कर अपने आप को शायर कहलवाते हैं, ठीक है। और ऐसा लगता है कि मतलब इस अदब इस अदब के जहाँ में वही एक बादशाह है, ठीक है। और ये जो Mutashayer होते हैं वो ख़ुद के शायरी नहीं लिखते हैं, वो दूसरे की जो असली शायर है उसकी लिखी हुई शायरी को, उसकी लिखी हुई गज़ल को चुरा कर ये गज़ल पढ़ते हैं, शेर व शायरी किया करते हैं, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं कि अगर इस Mutashayer का बस चले ना तो वो शायर की जितनी भी शायरी, असली शायर की जितनी भी शायरी लिखी हुई है उसको चुरा ले, उसको उड़ा ले, ठीक है। और जो है ना जितनी भी शायरी की किताब है उस पर कब्जा जमा ले, ठीक है। ये सारी चीज़ें आगे मैं पढ़ती हूँ। न था शायरी का कभी मुझको यारा, जहालत ने लेकिन बहुत ज़ोर मारा, ज़माने ने देखा है यह भी नज़ारा, फ़िज़ाओं में उड़ता है पिचका गुब्बारा, मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी, फ़कीरी में करने लगा हूँ अमीरी, ठीक है। बोल रहे हैं कि मुझको ना कभी शायरी का मतलब शौक़ नहीं था, ठीक है, मैं आज तक कभी शायरी नहीं किया हूँ, लेकिन क्या करूँ, मजबूरी में मुझे शायरी करना पड़ रहा है क्योंकि मैं गरीब इंसान हूँ और गरीबी में कमाने के लिए एक यही ज़रिया है मेरा, ठीक है। और ये ज़माना भी नज़ारा देखता है कि जब आसमान में गुब्बारा उड़ता है तो उसमें अचका पचका ढचका हर तरह का गुब्बारा उड़ता है, तो वही जो हूँ मैं भी हूँ, मुझे ये दौलत है वो चापलूसी से मिली है, मैं गरीब इंसान हूँ, ठीक है, फ़कीरी है मेरे अंदर, लेकिन फिर भी मैं लोगों की चापलूसी कर कर, जी हजूरी कर कर, ठीक है, पैसे कमाता हूँ, ठीक है। फ़कीरी में भी अमीरी करने लगा हूँ, यानी कि मैं गरीब हूँ लेकिन चापलूसी कर कर के मैं अमीर बन गया हूँ, ठीक है। गली दर गली खाक यूँ फाँकता हूँ कि हर रोज़ सत्तर कुएँ झाँकता हूँ, मैं क्या हूँ यह अच्छी तरह आँकता हूँ, बड़ा तो नहीं हूँ मगर हाँकता हूँ, गलत फहमियों का अजब रंग घोला, ममूले ने बदला है शाही का चोला। देखिए बोल रहे हैं मैं गली गली मतलब एक जगह से दूसरे जगह हर गली गली क्या करता हूँ, भटकते रहता हूँ, ठीक है। और मैं हर रोज़ सत्तर कुएँ झाँकता हूँ, यानी कि सत्तर लोगों से मिलता हूँ और वो लोग ऐसे लोग होते हैं जो कि जलसा जुलूस से मुताल्लिक़ रहते हैं, और इसीलिए मैं उन लोगों से मिलता हूँ ताकि वो लोग मुझे जलसा जुलूस में बुलाएं, मैं उनकी चापलूसी करता हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पर Mutashayer अपने आप को बोल रहा है कि मैं अपन मैं क्या हूँ, मैं अच्छी तरह जानता हूँ, मैं अपने आप को आँक लेता हूँ कि मैं क्या हूँ, मैं कोई बड़ा इंसान तो नहीं हूँ लेकिन बहुत लंबी लंबी हाँकता हूँ लोगों के सामने, ठीक है। गलत फहमियों का रंग मैंने घोल दिया है लोगों के बीच, लोगों के दिलों में चापलूसी कर कर के मैं गलत फहमियों का रंग घोल दिया हूँ और इसीलिए लोग जो है ना मुझको जलसा जुलूस में बुलाया करते हैं।
जिस तरह जो शाही है, शाही एक पक्षी का नाम है जो कि बहुत बुलंदी तक आसमान में उड़ती है, यानी कि बहुत ऊंचाई तक उड़ती है शाही, ठीक है। और जो ममूला है जो अपने आप को ऐसा, वो उड़ता नहीं है, तो ऐसा लग रहा है जैसे कि ममूले ने शाही का चोला पहन लिया है। मतलब ममूला जो है जो कि कभी नहीं उड़ा है उतना ऊंचाई तक, वो झूठा दिखावा कर रहा है कि मैं शाही हूँ। बिल्कुल उसी तरह ये शायर है वो अपने आप को जो है ना असली शायर बताता है, जबकि वो असली शायर असली शायर नहीं है, ठीक है। हूँ पटना के दिल्ली दक्कन हूँ के पूना, न जाऊँ अगर मैं तो जलसा हो सूना। जो अफसर हैं उनसे कमाता हूँ दूना, हमेशा लगाता हूँ उर्दू को चूना। उसे पीसता हूँ उसे कूटता हूँ, लुटेरा हूँ उर्दू को मैं लूटता हूँ। बोल रहे हैं कि चाहे वो पटना हो, दिल्ली हो, दक्कन हो, पूना हो, हर जगह मैं जाता हूँ, हर जगह जलसा जुलूस में जाता हूँ। अगर मैं ना जाऊँ तो वो जलसा जुलूस जो है वो क्या पड़ जाएगा, सूना पड़ जाएगा। मैं अफसरों से दुगना कमाता हूँ, जितना अफसर कमाते हैं ना उससे दुगना मैं कमाता हूँ। मैं हमेशा उर्दू को चूना लगाता हूँ, मैं उर्दू को पीसता हूँ, ठीक है, कूटता हूँ, ठीक है। मैं एक तरह से लुटेरा हूँ जो कि उर्दू के नाम पर लूटता हूँ पैसे को, ठीक है। ये सारी चीज़ें। शायर हैं असली वो घिसते हैं चंदन, मुक़द्दर में उनके शिकागो ना लंदन। अगरचे हैं नकली मगर फ़न का जोबन, उसी से हुआ गल्फ़ में नाम रोशन। खुशामद की मैं दाल था गल गया हूँ, कि सिक्का हूँ खोटा मगर चल गया हूँ। बोल रहे हैं कि जो है ना असली शायर हैं वो मतलब चंदन को, वो चंदन को घिसते हैं, यानी कि वो बड़ी मेहनत करते हैं, मतलब बड़ी मेहनत से शायरी को बैठा कर उसको लफ्ज़ों को सजा कर लिखते हैं और शायरी पढ़ते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत करते हैं, लेकिन उनके मुक़द्दर में जो है ना शिकागो और लंदन नहीं है, मतलब वो दूसरे दूसरे देश में नहीं जा पाते हैं, ठीक है। बोल रहा है और फिर बोल रहा है कि भले ही मैं नकली इंसान हूँ, ठीक है, मैं मतलब मैं नकली शायर हूँ, लेकिन नकली शायर होने के बावजूद भी मैं क्या करता हूँ, दूसरे दूसरे देश में, दूसरे दूसरे मुल्क में जाता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं लिखता नहीं खुद से शायरी, मैं चुराता हूँ। असली जो शायर है वो लिखते हैं, वो बहुत मेहनत करते हैं और इसलिए उनके पास टाइम नहीं रहता है और वो दूसरे दूसरे जगह नहीं जा पाते हैं। लेकिन मैं जो हूँ, मैं एक नकली शायर हूँ, मैं सिर्फ शायरी को चुरा कर पढ़ता हूँ, उसको मतलब जो दूसरा असली शायर शायरी को लिखा है उसको मैं चुरा लेता हूँ और उसको पढ़ता हूँ, और इसीलिए मेरा जो है नाम हर जगह रोशन है, ठीक है। मैं एक खोटा सिक्का हूँ जो कि चल गया हूँ, मतलब मैं खोटा हूँ, मैं नकली हूँ, मैं डुप्लीकेट शायर हूँ, लेकिन फिर भी चारों तरफ चलता ही रहता हूँ, ठीक है। जो गिरगिट का होता है वह रंग हूँ मैं, ना हूँ लाज, ना हो लाज जिसमें वही अंग हूँ मैं। यह सच है कि हारी हुई जंग हूँ मैं, अदब के लिए बासे नंग हूँ मैं। लगा है ज़राफ़त का चेहरा पे गाज़ा, निकालूंगा उर्दू का मैं ही जनाजा। बोल रहे हैं हम कि जो जिस तरह गिरगिट अपना रंग बदलता है, उसी तरह जो मैं हूँ कौन बोल रहा है? ये Mutashayer बोल रहा है। तो बोल रहा है कि जिस तरह गिरगिट अपना रंग जो है हमेशा चेंज करते रहता है, हम गिरगिट रंग बदलते रहता है, बिल्कुल उसी तरह जो हूँ मैं भी अपना रंग बदलते रहता हूँ। मेरे अंदर कोई लाज, कोई शर्म नहीं है मेरे अंदर। बोल रहे हैं कि ये सच है कि मैं हारी हुई जंग हूँ, ये मैं जानता हूँ कि मैं कभी शायर शायरी नहीं कर सकता, मैं एक असली शायर नहीं हूँ, ठीक है, मैं एक अदब के नाम पर एक धब्बा हूँ, ठीक है, मैं क्या करूँगा, मैं ही उर्दू का जनाजा निकालूंगा, ठीक है, उर्दू तो मुझे आती ही नहीं है, किसी तरह गलती सलती पढ़कर उर्दू का जनाजा मैं ही निकालूंगा, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 16 जो है इसका खुलासा कंप्लीट होता है। अब ज़रा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को देख लीजिए। आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है आप बताएं से, यानी कि आप लोगों को बताना है। सबसे पहला सवाल है Mutashayer के लफ्ज़ी मानी क्या है? तो देखिए Mutashayer का लफ्ज़ी मानी होता है बनावटी शायर। दूसरा सवाल है निराला असर Mutashayer की किस चीज़ में है? ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को बताना है Mutashayer मतलब किस चीज़ में उसका असर निराला है, ठीक है, तो वो है मक्खन लगाने में। तो आप लोग लिखेंगे Mutashayer का मतलब निराला असर बटर में है, ठीक है, यानी कि मक्खन में है। तीसरा है किस काम से Mutashayer कभी भी नहीं थकता है? तो वो है जी हजूरी से, लोगों की चापलूसी करता है, जी हजूरी करता है, ठीक है। चार नंबर सवाल है Mutashayer भले शेर नहीं कहता हो लेकिन वह किस बात पर मुतमईन है? तो वो है शोहरत पर। भले ही Mutashayer जो है वो शेर नहीं कहता हो, शेर नहीं पढ़ता हो, लेकिन उसका नाम, उसकी शोहरत चारों तरफ फैली हुई है, ठीक है, और इसीलिए वो इस बात पर मुतमईन है कि मेरा शोहरत चारों तरफ है, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है धनबाद और झरिया किस बुनियाद पर Mutashayer जाता रहता है? तो धनबाद और झरिया जो है Mutashayer मतलब चापलूसी के ज़रिए मुशायरे पढ़ने के लिए जाता रहता है, मुशायरे करने के लिए, ठीक है। छः नंबर सवाल है Mutashayer का यार कौन है? तो वो है तज़मीन, तज़मीन लिखने वाला, ठीक है, जो तज़मीन लिख कर दे दे वो Mutashayer का यार है, ठीक है। सात नंबर सवाल है Mutashayer की नज़र में गमख्वार कौन है? तो वो है पैरोडिया, पैरोडिया देने वाला क्या है? गमख्वार है। आठ नंबर सवाल है Mutashayer का सरदार कौन है? ठीक है, तो Mutashayer का सरदार वही है जो कि किताब लिख कर दे दे। Mutashayer तो डुप्लीकेट शायर होता है, वो मतलब वो चाहता है कि कोई मुझे शेर व शायरी का किताब लिख कर दे, तो जो भी इंसान अगर शायरी का किताब उसको लिख कर दे दे रहा है वो इंसान जो है Mutashayer के लिए सरदार है, ठीक है। नौ नंबर सवाल है Mutashayer का बस चले तो वह कौन से काम करना चाहता है? तो Mutashayer का बस चले ना तो वो पूरी किताब का, शेर व शायरी का, गज़ल का जितना भी किताब है उसको उठाकर लेकर उड़ जाए, मतलब चोरी कर कर भाग जाए, ठीक है, उसका अगर बस चले तो। दस नंबर सवाल है Mutashayer किन लोगों से दो गुना कमाता है? तो वो है अफसर लोगों से दुगना कमाता है Mutashayer, ठीक है। मुख्तसर गुफ्तगू की बात आती है, यानी कि जिसमें आप लोगों को चार पांच सेंटेंस में लिखना होता है। सबसे पहला सवाल है Mutashayer उर्दू का जनाजा आखिर किस तरह निकालेगा? आप लोगों को बताना है, डुप्लीकेट शायर को तो उर्दू पढ़ना लिखना आता तो नहीं है, तो ये उर्दू का जनाजा ही निकालेगा ना, तो आप लोगों को इसको चार पांच सेंटेंस में लिख देना है। दूसरा सवाल है ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया है, इससे शायर क्या कहना चाहता है? ठीक है, ममूला जो है जिसको मतलब ऊंचाई पर उड़ना नहीं आता है, उसने अपने आप को शाहीन शाहीन बता दिया है, जो कि शाहीन जो पक्षी है वो बहुत ऊंचाई तक उड़ती है। तो इससे यही शायर कहना चाहते हैं कि जिस तरह ममूला अपने आप को शाहीन बता रहा है, बिल्कुल उसी तरह जो डुप्लीकेट शायर होता है, Mutashayer होता है, वो अपने आप को असली शायर बताता है। ठीक है, अब देखिए तीसरा सवाल है, इस नज़्म में जिन शहरों और मुल्कों के नाम आए हैं उन्हें तरतीब वार लिखिए। इस जो मैं आप लोगों का कविता पढ़ी इसमें जितने भी शहरों और मुल्कों का नाम लिया गया है उन सभी का नाम लिख देना है आप लोगों को। ठीक है, चार नंबर सवाल है, Mutashayer ख़ुद को खोटा सिक्का क्यों कह रहा है? Mutashayer जो है डुप्लीकेट शायर, वो अपने आप को खोटा सिक्का क्यों कह रहा है, आप लोग खुद से लिखेंगे। ठीक है, पाँच नंबर सवाल है, क्या ज़बह गैरत किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई और मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी का मतलब बताएं। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई, इसका मतलब क्या होता है, और मुझे दौलत बे मुझे मिली मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी, इसका मतलब बताना है, खुलासा करना है। तो ये आप तो अब मैं बताई ही कि किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई, यानी कि मैं अपने शर्म को, अपने लाज को, अपनी हया को जो है ना कसाई बनकर क्या कर दिया हूँ, ज़बह कर दिया हूँ, मेरे अंदर कोई भी शर्म लाज वगैरह नहीं है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आप लोग खुद से भी लिख पाएंगे। चलिए छः नंबर सवाल है, अदब के लिए ख़ुद को बास नंग Mutashayer क्यों कह रहा है, बताएं। अदब के लिए जो है ना अपने आप को Mutashayer जो है उर्दू के नाम पर धब्बा क्यों बोल रहा है। ठीक है, मैं एक तरह से अदब पर एक धब्बा हूँ, क्यों? क्योंकि Mutashayer जो है उसको उर्दू आती नहीं है, ना पढ़ने लिखने आती है, फिर भी शायरी करने चला है। ठीक है, तो इसीलिए जो Mutashayer है वो अपने आप को अदब वो उर्दू के नाम पर क्या कर रहा है, एक तरह से धब्बा बोल रहा है। ठीक है, अब बताइए तफसीली गुफ्तगू की बात आती है, यानी कि तफसील से लिखने वाले की बात। सबसे पहला सवाल है, नज़्म Mutashayer के लिखने का मकसद क्या है। ठीक है, ये जो कविता है Mutashayer, इसके मतलब इस कविता को लिखने का मकसद क्या है? इसका मकसद यही है ताकि लोग जाने Mutashayer के बारे में। आजकल सबसे ज़्यादा जो है ना Mutashayer का ही संख्या बढ़ रहा है, जो कि रियल में वो शायर नहीं है लेकिन अपने आप को शायर कहते हैं। तो इसी चीज़ से लोगों के आंखों पर से पर्दा उठाने के लिए ये नज़्म लिखा गया है कि देखिए जो Mutashayer होते हैं उनकी चाल, उनका रहन सहन, उनकी पेशा कैसी होती है, ये चीज़ें मतलब असलियत दिखाने के लिए Mutashayer के बारे में लिखी गई है। दूसरा सवाल है, शेर नहीं कहने के बावजूद किन बातों के सबब Mutashayer की शोहरत और अहमियत कायम हुई, बताइए। शेर भले ही नहीं कहता है Mutashayer, लेकिन फिर भी उसकी शोहरत, उसका नाम हर जगह है, क्यों, आप लोगों को बताना है। ठीक है, लेकिन तो आप लोग लिख नहीं सकते हैं कि भले ही उसको शेर व शायरी करने नहीं आती है लेकिन वो चापलूसी में नंबर वन है, जी हजूरी करता है, ठीक है, लोगों को खिलाता पिलाता घूस वूस देता है, जिसकी वजह से उसका नाम और शोहरत मतलब बड़ा है। ठीक है, तीन नंबर सवाल है, असली शायर नकली शायर के मुकाबले में हालात की सितम ज़रीफ़ों का किस तरह शिकार हो शिकार है, वाज़ेह कीजिए। ठीक है, जो असली शायर है, ठीक है, वो मतलब उसको उतनी नाम और शोहरत नहीं मिली है, और जो नकली शायर है उसको मतलब बहुत ज़्यादा असली शायर के बात की जाए कंपटीशन में, ठीक है, तो असली जो नकली शायर है, Mutashayer है, उसको मतलब बहुत ज़्यादा नाम और शोहरत मिला है। आप लोगों को क्यों बताना है, ठीक है, क्योंकि असली शायर जो है ना वो अपनी शायरी को खुद से लिखता है, माइंड को यूज़, वो अपना माइंड यूज़ करता है, लफ्ज़ों को सजाता है, शायरी और गज़ल खुद से लिखता है और फिर उसको पढ़ता है शायरी के अंदाज़ में, उसका प्रोनाउंसिएशन हर एक चीज़ अच्छा होता है असली शायर का। लेकिन ये Mutashayer होता है, इसको तो कुछ करना नहीं है, खाली दूसरों का क्या करना है, शायरी को चुरा कर और पढ़ देना है किसी तरह, ठीक है। तो यही चीज़ है, आप लोगों को लिखना है, थोड़ा लंबा चौड़ा अपने हिसाब से लफ्ज़ों को सजा कर लिखिएगा। चलिए 4 नंबर सवाल है, Mutashayer क्या उर्दू की तजारत कर रहा है या ज़ुबान व अदब की खिदमात अंजाम दे रहा है, नज़म के हवाले से जवाब दीजिए। तो जी बिल्कुल, Mutashayer जो है वो उर्दू की तजारत कर रहा है, उसको तो उर्दू कुछ आती होती है नहीं, ठीक है, इसीलिए वो उर्दू की खिदमत कहाँ कर रहा है, वो तो उसकी तजारत कर रहा है, ठीक है। 5 नंबर सवाल है, दूसरों से कलाम हासिल करने के लिए Mutashayer कौन कौन से करतब करता है उसे बताइए। दूसरों से कलाम, दूसरों से मतलब शायरी चुराने के लिए, लेने के लिए कौन कौन से काम किया करता है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को बताना है। तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 16 है वो क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट हो गया। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा और जो कुछ भी समझाई मैं आप लोग को समझ में आया तो लाइक और शेयर तो बनता है। वीडियोज़ को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।